RJD विधायक मुकेश रोशन हमारे साथ हैं। सर, सीबीआई की टीम जो है राबड़ी आवास पे पहुँची है, जो हमारे सोर्सेज बता रहे हैं कि ये कोई छापेमारी नहीं हो रही है, ये पूछताछ हो रही है। पंद्रह तारीख को पेशी होनी है इन लोगों का, जो नौकरी दी गई थी उसके बदले में जमीन लिया गया था, उस मामले में पंद्रह तारीख को दिल्ली में पेशी है, तो उसके पहले सीबीआई की टीम आई और आगे की जाँच इसमें कर रही है।
देखिए, सीबीआई जो है वो बीजेपी के तोता के रूप में काम करती है। आप देखते हैं कि जब जब चुनाव देश में होता है या राज्य में होता है, तो जब 2020 में चुनाव था राज्य में तो 19 में छापेमारी हुआ, जब 24 में चुनाव है तो 23 में छापेमारी क्या किया जा रहा है। आखिर बताइए कि गरीबों के नेता हैं लालू जी, यही ना उनका कसूर है। सामाजिक न्याय के महानायक हैं लालू यादव जी, और उनके परिवार के लोगों को भी तंग और तबाह किया जाता है। बीजेपी के तोता के रूप में सीबीआई काम कर रही है।
लेकिन सर, नौ विपक्षी दलों ने पीएम मोदी को चिट्ठी लिखी थी कि जाँच एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है, उसमें आरजेडी की तरफ से भी सिग्नेचर किया गया था, उसके ठीक बाद सीबीआई की टीम पहुँची है, तो क्या टाइमिंग पे भी सवाल उठ रहा है?
देखिए, बिल्कुल इस तरीके का सवाल तो उठता ही है। देश के लोग और बिहार के लोग भी जान रहे हैं कि आखिर इस तरीके से जो दुरुपयोग हो रहा है सीबीआई का, सरकारी तंत्रों का दुरुपयोग हो रहा है। सरकार आती और जाती रहती है, लेकिन सरकारी तंत्र का दुरुपयोग नहीं होना चाहिए। ये स्वतंत्र एजेंसी है, उस पर जो है वो बीजेपी अपने कार्यकर्ता के रूप में उसको इस्तेमाल कर रहा है।
तो लेकिन जिस तरह से दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी हुई शराब घोटाले मामले में, तो क्या अब लग रहा है कि लालू परिवार पर भी उसी तरह का संकट मंडरा रहा है?
देखिए, कोई संकट नहीं है। सीबीआई को आज तक क्या मिला बताना चाहिए। सीबीआई को क्या मिला आज तक?
तो मुकेश रोशन है, आरजेडी के विधायक थे, साफ तौर से कह रहे हैं कि जाँच एजेंसियों पर का दुरुपयोग किया जा रहा है। सो लालू यादव गरीबों के नेता हैं, आ, साथ में वो गरीबों की आवाज उठाते हैं, इसलिए केंद्र सरकार को ये सब देखा नहीं जा रहा और उनके पीछे जो है जाँच एजेंसियां लगा दी गई हैं। लालू परिवार को बर्बाद करने की ये साजिश है, ये आरजेडी विधायक कर रहे हैं। लेकिन साथ में ये भी कह रहे हैं कि सीबीआई को अब तक क्या क्या मिला इस जांच में, इस मामले में जो रेलवे में नौकरी दी गई उसके बदले में जमीन लिया गया, जो आरोप है इसमें सीबीआई को क्या क्या सबूत मिला, सो ये भी सीबीआई को जो है बचाना चाहिए, ये आरजेडी विधायक कह रहे हैं। कैमरा पर्सन विशाल के साथ शशांक कुमार, एबीपी न्यूज, पटना।